अरे भाई जी, मुझे खुशी है कि आपको अखरोट की खेती में दिलचस्पी है। ये बहुत अधिक संभावनाओं वाला एक रोमांचक उद्यम है, खासकर यहाँ भारत में।
बिल्कुल, डॉक्टर साहब जी। मैं घरेलू और अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर अखरोट की बढ़ती मांग के बारे में सुन रहा हूँ। भारत में अखरोट की खेती को क्या विशिष्ट बनाता है?
भाई जी, भारत में अखरोट की खेती की अपनी चुनौतियाँ और अवसर हैं। सबसे पहले और सबसे महत्वपूर्ण, हमें सही स्थान चुनना होगा। अखरोट समशीतोष्ण जलवायु में अच्छी जल निकासी वाली मिट्टी और पर्याप्त धूप के साथ पनपते हैं, इसलिए Kashmir, Himachal Pradesh और उत्तराखंड के कुछ हिस्से आदर्श हैं।
ਇਹ ਗੱਲ ਸਮਝ ਆਉਂਦੀ ਹੈ ਡਾਕਟਰ ਸਾਹਿਬ। ਇੱਕ ਵਾਰ ਜਦੋਂ ਅਸੀਂ ਸਹੀ ਸਥਾਨ ਲੱਭ ਲੈਂਦੇ ਹਾਂ, ਤਾਂ ਅਖਰੋਟ ਦੀ ਖੇਤੀ ਵਿੱਚ ਕਿਹੜੇ ਵੱਡੇ ਕਦਮ ਸ਼ਾਮਲ ਹੁੰਦੇ ਹਨ?
पहला कदम अखरोट के पेड़ों की सही किस्म का चयन करना है। भारत में हम मुख्य रूप से दो प्रकार की खेती करते हैं, फारसी या अंग्रेजी अखरोट जुगलांस रेजिया और हिमालयी या कश्मीरी अखरोट जुगलांस रेजिया वैरायटी कश्मीरियाना। एक बार जब हम किस्म चुन लेते हैं तो हमें उचित मिट्टी पीएच और उर्वरता सुनिश्चित करके भूमि तैयार करने की आवश्यकता होती है।
डॉक्टर साहब जी, अखरोट की खेती के लिए जलवायु और भूमि कैसी होनी चाहिए?
अखरोट की खेती के लिए उचित जल निकास वाली दोमट भूमि जिसमें जैविक पदार्थों की भरपूर मात्रा हो अच्छी रहती है। वहीं इसकी खेती के लिए 6 से 7.5 के बीच पीएच वाली अच्छी जल निकासी वाली गहरी गाद दोमट मिट्टी की आवश्यकता होती है। इसके अलावा मिट्टी को ह्यूमस से भरपूर होना चाहिए। मिट्टी में अच्छी मात्रा में जिंक और बोरॉन मिलाने से सभी फसलों में मेटाबॉलिक रिएक्शंस को बढ़ाने में मदद मिल सकती है।
ਡਾਕਟਰ ਸਾਹਿਬ, ਕਿਰਪਾ ਕਰਕੇ ਅਖਰੋਟ ਦੀ ਖੇਤੀ ਦਾ ਤਰੀਕਾ ਵਿਸਥਾਰ ਨਾਲ ਦੱਸੋ।
अखरोट की फसलें गर्म जलवायु परिस्थितियों के लिए बिल्कुल भी नहीं बनी हैं। इन नकदी फसलों के लिए ठंडी जलवायु परिस्थितियों की आवश्यकता होती है। हालांकि ये फसलें वसंत ऋतु के दौरान पाले की स्थिति को सहन नहीं कर सकती हैं।
इसके अतिरिक्त उन्हें 800 मिलीमीटर की वार्षिक वर्षा की आवश्यकता होती है, जो पूरे वर्ष में समान रूप से विभाजित होती है। जब तापमान 38 डिग्री सेल्सियस से अधिक हो तो खेती से बचना बेहतर है क्योंकि इससे छिलके जल जाएंगे और दाने सिकुड़ जाएंगे, जिससे कुल उपज पर नकारात्मक प्रभाव पड़ेगा।
अखरोट के पेड़ों को उचित फल बनने के लिए लंबे मौसम की आवश्यकता होती है। लंबे और शुष्क ग्रीष्मकाल वाले क्षेत्रों में लगाए जाने पर ये फल सबसे अच्छे होते हैं। इसलिए ठंडी पहाड़ी जलवायु के साथ कम गर्मी का तापमान आंतरिक उपज में गिरावट का कारण बन सकता है। भूमि की तैयारी। बीज बोने से पहले खेत से सभी खरपतवार निकालना जरूरी है। साथ ही किसी भी पुरानी जड़ को काटना भी महत्वपूर्ण है। इसके बाद भूमि की तीन से चार बार जुताई करें जब तक कि मिट्टी भुरभुरा न हो जाए।
खेत तैयार करने के लिए आपको उच्च गुणवत्ता वाले उपकरणों जैसे कल्टीवेटर, हल और हैरो का उपयोग करना चाहिए। प्रोपोगेशन तकनीक अखरोट के पेड़ उगाने के लिए आप इन्हें इनमें से किसी एक माध्यम से प्रचारित कर सकते हैं। बीज, ग्राफ्टिंग, बडिंग मेथड अच्छी वृद्धि हासिल करने के लिए बीजों के माध्यम से प्रसार सबसे अच्छा कदम है। इसके अलावा रूट स्टॉक्स के रूप में स्थानीय अखरोट के पौधों का उपयोग करना सुनिश्चित करें।
अखरोट की खेती में रोपण और दूरी। समतल भूमि पर चौकोर पैटर्न या खड़ी ढलान वाली पहाड़ियों पर समोच्च रोपण पर अखरोट की खेती को अत्यधिक पसंद किया जाता है। बेहतर विकास और फसल के लिए अंकुर वाले पेड़ों को 12 गुना 12 मीटर की दूरी बनाए रखनी चाहिए। यदि आप व्यावसायिक रूप से अखरोट उगा रहे हैं तो आप उन्हें इनमें से किसी एक माध्यम से पानी दे सकते हैं। Flood, furrow, border strip, sprinkler या ड्रिप सिस्टम। अधिकांश उत्पादक फर्टिगेशन प्रक्रिया का उपयोग करना पसंद करते हैं। इस प्रक्रिया में उर्वरक और सिंचाई का संयोजन किया जाता है। मूल रूप से पानी में घुलनशील उर्वरक को सिंचाई प्रणाली में डाला जाता है।
उर्वरक जुताई के समय अच्छी तरह सड़ी हुई गोबर की खाद डालने से मिट्टी को उपजाऊ बनाने में मदद मिलेगी। इसके अलावा मिट्टी में एनपीके मिलाएं। शुरुआती पाँच वर्षों में प्रति पौधा लगभग 100 ग्राम फॉस्फोरस एंड पोटेशियम की आपूर्ति करें। बाद में फॉस्फोरस एट द रेट 45 से 80 किलोग्राम प्रति हेक्टेयर डालें। पोटेशियम एट द रेट 65 से 100 किलोग्राम प्रति हेक्टेयर डालें। ध्यान दें, नाइट्रोजन के लिए पहले वर्ष में प्रति पेड़ 100 ग्राम डालें। बाद में बेहतर पौधे और विकास के लिए हर साल 100 ग्राम और डालें। कटाई एवं उपज। अखरोट पौधे रोपने के 10 से 12 साल के भीतर कटाई के लिए तैयार हो जाते हैं। ग्राफ्टिंग पौधों के मामले में रोपण के 4 से 5 वर्षों के भीतर फल उत्पादन। हालांकि व्यावसायिक उद्देश्यों के लिए बोए गए ग्राफ्टेड पौधे रोपण के 8 से 10 वर्षों के भीतर विकसित होने लगते हैं।
ਡਾਕਟਰ ਸਾਹਿਬ, ਕਿਰਪਾ ਕਰਕੇ ਸਾਨੂੰ ਅਖਰੋਟ ਦੇ ਰੁੱਖਾਂ ਦੀ ਦੇਖਭਾਲ ਅਤੇ ਸੰਭਾਲ ਬਾਰੇ ਵੀ ਦੱਸੋ।
अखरोट के पेड़ों को हवा के प्रवाह और सूरज की रोशनी के प्रवेश को बढ़ावा देने के साथ साथ छंटाई की आवश्यकता होती है। हमें अखरोट ब्लाइट और अखरोट भूसी मक्खी जैसे कीटों और बीमारियों की निगरानी करने और उन्हें नियंत्रित करने के लिए उचित उपाय करने की भी आवश्यकता है। इसके अतिरिक्त स्वस्थ वृक्ष विकास और फल उत्पादन के लिए उचित उर्वरक और मिट्टी प्रबंधन आवश्यक है।
क्या कोई विशिष्ट कटाई तकनीक है जिसके बारे में हमें अवगत होना चाहिए?
अखरोट की कटाई आमतौर पर पतझड़ में की जाती है जब छिलके भूरे रंग के हो जाते हैं और फटने लगते हैं। फफूंदी और क्षय लिए उनकी तुरंत कटाई करना आवश्यक है। कटाई के बाद भंडारण या प्रसंस्करण से पहले नट्स को ठीक से सुखाया और ठीक किया जाना चाहिए।
ਡਾਕਟਰ, ਕਿਰਪਾ ਕਰਕੇ ਸਾਨੂੰ ਦੱਸੋ ਕਿ ਅਖਰੋਟ ਦੀ ਖੇਤੀ ਕਰਨ ਅਤੇ ਅਖਰੋਟ ਖਾਣ ਦੇ ਕੀ ਫਾਇਦੇ ਹਨ।
वैसे तो बहुत से ड्राई फ्रूट्स हैं जिनमें बादाम, पिस्ता, काजू, छुआरा, अंजीर आदि शामिल है जिनकी खेती की जाती है।
लेकिन अखरोट की बात की कुछ अलग है। इसकी खेती इन सबसे ज्यादा मुनाफा देने वाली होती है। इसके पीछे कारण ये है कि इसे लंबे समय तक भंडारित करके रखा जा सकता है। इसकी अंतर्राष्ट्रीय मांग भी काफी होने से इसकी खेती किसी भी तरह घाटे का सौदा नहीं है। इसकी खेती अधिकतर पहाड़ी इलाकों में की जाती है। जम्मू Kashmir अखरोट उत्पादन में सबसे आगे है। यहाँ बड़े पैमाने पर अखरोट की खेती की जाती है।
अखरोट की खेती जितनी फायदेमंद है, उससे ज़्यादा इसका सेवन स्वास्थ्य के लिए लाभकारी है। अखरोट में आयरन, जिंक, कैल्शियम और पोटेशियम की भरपूर मात्रा पाई जाती है। इसके सेवन से शरीर को बहुत से लाभ होते हैं। इसका सेवन वजन को कम करने में मददगार है। इसके सेवन से हड्डियां मजबूत होती है। ये तनाव को कम करने में भी सहायक है। इसका सेवन दिमाग के लिए लाभकारी है। हालांकि इसका प्रयोग संतुलित मात्रा में किया जाना ही बेहतर होता है।
ਅਖਰੋਟ ਦੀ ਖੇਤੀ ਤੋਂ ਕਿੰਨਾ ਲਾਭ ਹੋ ਸਕਦਾ ਹੈ?
बाजार में अखरोट की कीमत 400 से 700 रुपये प्रति किलोग्राम के आसपास रहती है। इसके एक पौधे से करीब 40 किलोग्राम तक उत्पादन प्राप्त किया जा सकता है। यदि किसान इसके 20 पौधे भी लगाते हैं तो आपको 5 से 6 लाख रुपए तक का लाभ आसानी से मिल सकता है।
अखरोट की खेती के बारे में अपनी जानकारी साझा करने के लिए धन्यवाद।
भारत में अखरोट की खेती की जबरदस्त संभावनाएं हैं और इसके बारे में सीखने के लिए आपका उत्साह देखकर मुझे खुशी हुई है। कृषि से संबंधित अधिक जानकारी के लिए हमारा चैनल krishi gyan जरूर देखें। धन्यवाद।